Hello dear friends, greetings of the day. मैं हूं Dr. Sahil Roy और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel aucommerce scholar में। दोस्तों, हम UNIVERSITY OF ALLAHABAD के 2021 के एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें हम UGAT के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं B.COM को और PGAT के लिए हमारा प्रिपरेशन चल रहा है M.COM का। दोस्तों, इसी में आज का जो हमारा टॉपिक है वो है economics mock test part 2। हमने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर दिए हैं, अगर आपने वो वीडियोस देखे नहीं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उनको जरूर देखिएगा ताकि आपकी जो तैयारी है और अच्छी हो जाए। आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। दोस्तों, मेरा नाम Dr. Sahil Roy है और मैंने खुद UNIVERSITY OF ALLAHABAD से B.COM, M.COM और पीएचडी की डिग्री हासिल की है। कुल मिलाकर के 12 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है, जिसमें 3 साल UNIVERSITY OF ALLAHABAD में पढ़ाने का मौका मिला और जहां मैंने B.COM, M.COM और एमबीए की क्लासेस ली। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट अपलोडेड वीडियो की नोटिफिकेशन आप मिस ना कर सकें और आपकी तैयारी और स्ट्रांग हो सके। दोस्तों, हमारा एक और चैनल है SAHIL ROY व्लॉग्स के नाम पे, अगर आप चाहें तो आप यहाँ पे भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमको थोड़ा सा सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं हमारे इकोनॉमिक्स मॉक टेस्ट पार्ट 2 की। दोस्तों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not the objective of monetary policy. दोस्तों, सवाल ये पूछा गया है कि इनमें से कौन सा मॉनेटरी पॉलिसी का ऑब्जेक्टिव नहीं है। पहला ऑप्शन है हमारा टू रेगुलेट मॉनेटरी ग्रोथ, दूसरा ऑप्शन है to ensure adequate expansion in credit to assist economic growth, तीसरा ऑप्शन है to introduce measures for strengthening the banking system और चौथा ऑप्शन है टू इंक्रीज पब्लिक रेवेन्यू। दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर अगर आपको मालूम है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D, to increase public revenue. जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है उसका ये ऑब्जेक्टिव नहीं होता कि जनरल पब्लिक का रेवेन्यू इंक्रीज किया जा सके। आपकी जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो उसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनाता है और इनका बेसिक काम क्या होता है कि मनी का जो सर्कुलेशन है हमारी इकोनॉमी के अंदर उसको रेगुलेट करना, इन्फ्लेशन नहीं आने देना और अगर इन्फ्लेशन आ जाए तो उसको, अ, मतलब स्टेबल करना, स्टेबलाइज करना, ठीक है ना, डिफ्लेशन आए ना रिसेशन आए, सारी चीजें मॉनेटरी पॉलिसी द्वारा आरबीआई गवर्न करता है। और आरबीआई कभी ऐसा नहीं चाहेगा कि जनरल पब्लिक का रेवेन्यू इंक्रीज हो, जनरल पब्लिक की इनकम इंक्रीज हो। रीजन इसके पीछे ये है कि अगर लोगों की इनकम बढ़ने लगेगी तो पैसे की वैल्यू घट जाएगी और लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ जाएगी। तो जब आपकी परचेजिंग पावर बढ़ेगी, क्योंकि आपकी इनकम बढ़ रही है, ठीक है, तो जब आपका रेवेन्यू बढ़ेगा, रेवेन्यू मतलब आपकी इनकम अगर बढ़ेगी तो आपकी परचेजिंग पावर बढ़ेगी, और जब आपकी परचेजिंग पावर जब बढ़ेगी तो आप जो आपकी जो मनी है उसकी परचेजिंग पावर कम हो जाएगी। तो आरबीआई ये सारी चीजें रेगुलेट करता है। तो option D is the correct answer for the given question.
हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन है हमारा which is the other name given to average revenue curve. इनमें से कौन सा दूसरा नाम एवरेज रेवेन्यू कर्व को दिया गया है? ठीक है, पहला ऑप्शन है प्रॉफिट कर्व, दूसरा ऑप्शन है डिमांड कर्व, तीसरा ऑप्शन है इंडिफरेंस कर्व, चौथा ऑप्शन है इनकम कर्व। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर अगर आपको मालूम है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B, demand curve. Demand curve is the other name given to the average revenue curve. बोले तो एवरेज रेवेन्यू कर्व और डिमांड कर्व बोले तो सेम होता है। ठीक है, option B is the correct answer for the given question. हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन है हमारा which of the following is not the function of RBI. इनमें से क्या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का फंक्शन नहीं होता है? पहला ऑप्शन इश्यू ऑफ करेंसी, दूसरा ऑप्शन बैंकर्स बैंक, तीसरा ऑप्शन कंट्रोलर ऑफ क्रेडिट और चौथा option banker to general public. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको बिल्कुल मालूम होगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D, banker to general public. RBI का फंक्शन नहीं है। नॉर्मल जो जनरल पब्लिक होते हैं उनके बैंकर आपके कमर्शियल बैंक्स होते हैं। कमर्शियल बैंक मतलब एसबीआई हो गया, पंजाब नेशनल पीएनबी हो गया, मतलब पंजाब नेशनल बैंक हो गया, ठीक है, बीओबी हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, आईसीआईसीआई हो गया, एचडीएफसी हो गया, ठीक है, इस ये सारे बैंक्स आपके जनरल पब्लिक बैंक्स हैं, ठीक है, जनरल पब्लिक के बैंकर हैं। और ये जितने भी बैंक्स हैं इनका जो बैंकर है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, मतलब हमारे देश का सेंट्रल बैंक है, ठीक है। तो देखिए आरबीआई का फंक्शन होता है करेंसी को प्रिंट करके इशू करना, ठीक है। सारे बैंकों का बैंक है, मतलब हमारा बैंक हमारा एसबीआई है और एसबीआई का बैंक आरबीआई है, हमारा बैंक पीएनबी है, पीएनबी में हमारा अकाउंट है और पीएनबी का अकाउंट आरबीआई में है, आप समझ रहे हैं। तो this is called bankers bank. हमें लोन चाहिए तो हमें हमारे SBI, PNB, bank of Baroda, HDFC यहाँ से लोन मिलेगा, लेकिन इन सारे बैंक्स को अगर लोन चाहिए तो वो आरबीआई से लोन लेते हैं, तो that is called bankers bank, ठीक है। और लास्ट में कह रहे हैं controller of the credit. Controller of the credit का मतलब देश में इन्फ्लेशन ना आ जाए, डिफ्लेशन ना आ जाए, रिसेशन ना आ जाए, जरूरत से ज्यादा हम अगर पैसे की सप्लाई बढ़ा देंगे, मतलब आरबीआई अगर जरूरत से ज्यादा पैसे की सप्लाई बढ़ा देगा तो इससे लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ जाएगी, लेकिन पैसे की वैल्यू घट जाएगी। जो मनी की परचेजिंग पावर की वैल्यू है, खुद की वैल्यू है, वो कम हो जाएगी। आपको अगर ज्यादा पैसे मिलने शुरू हो जाएंगे तो आपकी तो परचेजिंग पावर बढ़ गई ना, लेकिन on a very large scale अगर ऐसा होता है तो हमारे मनी की परचेजिंग पावर कम हो जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे 1980 में अगर आप 100 रुपए में कोई सामान खरीदते थे, ठीक है, आज 2020 में वही सामान खरीदने के लिए तकरीबन 1750 रुपए आपको खर्च करने पड़ेंगे, ठीक है। तो मतलब 1750 रुपए आपके पैसे की वैल्यू कितनी गिर गई। पहले 100 रुपए कितना स्ट्रांग था कि आप वो सामान खरीद सकते थे सिर्फ 100 रुपए देके, अब आपको 1750 रुपए पे करने पड़ेंगे इन 2020 ठीक है, लेटेस्ट डेटा 2020 लास्ट ईयर का है हमारे पास। ठीक है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही answer option D, banker to general public. RBI general public का बैंकर नहीं है, हम लोग आरबीआई में खाता नहीं खुलवा सकते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन है हमारा international monetary fund was set up in. जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है जिसे हम आईएमएफ कहते हैं, ये कब सेटअप हुआ था? पहला ऑप्शन 1945, दूसरा ऑप्शन 1946, तीसरा ऑप्शन 1947 और चौथा ऑप्शन 1950। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 1945। दोस्तों इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो फॉर्म्ड हुआ था, ठीक है, 1944 में फॉर्म हुआ था इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, और इसने काम कब करना स्टार्ट किया था? स्टार्टेड इन 27 दिसंबर 1945। याद रखिएगा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड फॉर्म हुआ था 1944 में और इसने काम करना शुरू किया था 27 दिसंबर 1945 से। और कहां करना शुरू किया था? ब्रेटन वुड अग्रीमेंट द्वारा, मतलब एक ब्रेटन वुड में कॉन्फ्रेंस हुई थी, ठीक है, ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस, और शुरुआत हुई थी 29 मेंबर नेशंस, ठीक है, मेंबर कंट्रीज भी बोल सकते हैं द्वारा। मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड फॉर्म हुआ था 1944 में ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस द्वारा और 29 मेंबर नेशंस थे, ठीक है, और इसने काम करना शुरू किया था 27 दिसंबर 1945। तो हमारा option A is the correct answer. और अभी अगर हम बात करें प्रेजेंटली इन 2021, इसके कुल मिलाकर के टोटल जो मेंबर्स हैं वो 190 कंट्रीज हैं, ठीक है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के आज के डेट में 2021 का जुलाई चल रहा है, ठीक है, कितने मेंबर्स हैं? 190 देश। तो option A is the correct answer for the given question. हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन है हमारा M1 is defined by RBI. RBI द्वारा M1 को क्या डिफाइन किया गया है as per the latest definition, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है currency plus deposits plus other deposits with RBI, दूसरा है currency plus demand deposits plus other deposits with RBI, तीसरा है currency plus fixed deposits plus other deposits with RBI, और आखिरी है currency plus time deposit with other deposits with RBI. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है कि M1 is defined by RBI as per the latest definition as option B is the correct answer for the given question. M1 is defined by RBI as currency plus demand deposit plus other deposits with RBI. Option B is the correct answer for the given question.
हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन है हमारा nationalised bank include SBI, Citi Bank, American Express Bank, all of the above. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A, State Bank of India. State Bank of India is the nationalised bank, ठीक है, बाकी नहीं है। Option A is the correct answer for the given question. हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7, क्वेश्चन है हमारा two nationalised banks were merged in the year. पहली बार दो नेशनलाइज्ड बैंक किस साल मर्ज हुए थे? दोस्तों 1969 में 14 बैंक्स को नेशनलाइज किया गया था। ये सारे के सारे बैंक्स पहले प्राइवेट थे, ठीक है। इसको नेशनलाइज किया था 1969 में और ये इनको नेशनलाइज करने वाली थी हमारी इंदिरा गांधी, उस टाइम हमारी पीएम थी, प्राइम मिनिस्टर थी, ठीक है। उसके बाद फिर 1980 में 6 और बैंक्स को नेशनलाइज किया गया। फिर किसने किया था? इंदिरा गांधी जी ने। टोटल कितने बैंक्स नेशनलाइज हुए थे? 20 बैंक नेशनलाइज हुए थे। लेकिन नॉर्मली हम पढ़ते थे कि भारत में 19 बैंक्स नेशनलाइज्ड हैं। हुआ क्या था कि इनमें से किसी एक साल दो बैंक्स आपस में मर्ज हो गए थे, जिसमें एक बैंक था हमारा न्यू बैंक ऑफ इंडिया जो मर्ज हुआ था पंजाब नेशनल बैंक के साथ। आपको बताना है वो कौन सा साल था जब ये दो बैंक्स आपस में मर्ज हुए थे। पहला ऑप्शन है 1991, दूसरा ऑप्शन है 1975, तीसरा ऑप्शन है 1980 और चौथा ऑप्शन है 1993। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी 1993। ये वो टाइम था जब दो नेशनलाइज्ड बैंक आपस में मर्ज हुए थे। New Bank of India merged with Punjab National Bank. हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8, और क्वेश्चन है हमारा out of 6.5 lakh villages in India, ठीक है, भारत में टोटल कितने विलेजेस हैं याद रखिएगा यहां से, हमारे देश में 6.5 लाख विलेजेस हैं। अभी मैंने रिसेंट में देखा कहीं कहीं ये दिखा रहा है कि इंडिया में साढ़े छह लाख, 6.6 लाख विलेजेस हैं। आप मोटा मोटी यही पढ़िए क्योंकि हम स्टार्टिंग से यही पढ़ते आ रहे हैं कि इंडिया में 6.5 लाख विलेजेस हैं, 6.5 lakh villages are there in India, ठीक है। सवाल ये पूछा जा रहा है कि out of 6.5 lakh villages in India only dash villages are being served by commercial banks. तो बहुत कम बैंक्स जो हैं वो कमर्शियल बैंक्स द्वारा सर्व हो रहे हैं। मतलब आपने सुना होगा कि 200 गांव में एक बैंक है, या 20 गांव में एक बैंक है, या 300 विलेजेस में एक बैंक है, या 100 विलेजेस में एक बैंक है। तो भैया आपके पास टोटल विलेजेस कितने हैं? 6.5 लाख। लेकिन नंबर ऑफ बैंक्स आप कंपेरेटिवली देख सकते हैं ना, ऑप्शन में भी बहुत कम ही आपको दिखाई दे रहा है। तो सवाल ये पूछा गया है कि out of 6.5 lakh villages in India only dash villages are being served by commercial bank. पहला option only 56,000 villages are served by commercial bank. दूसरा option only 10,000 villages are being served by commercial banks. तीसरा option only 6,000 villages are being served by commercial banks. और चौथा option 50,000 villages are being served by commercial bank. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है Option C 6000 villages. Recent में ये डेटा निकल करके सामने आया है, पहले तो ये ऑप्शन 5000 था, ठीक है। अगर आपको 5000 और 6000 दोनों ऑप्शन में मिलेगा तो आप 6000 मार्क करके आएंगे, क्योंकि रिसेंट में ये 6064 हो गया है। लेकिन नॉर्मली ज्यादातर एमसीक्यूज में आपको 5000 ही दिखेगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर 5000 और 6000 का ऑप्शन है तो 6000 मार्क करके आइएगा। हमारे जो ऑप्शन आप देख रहे हैं, एक में 56,000 है मतलब 50, एक में 6000 है और एक में 50,000 है, तो आप देख रहे हैं कितना डिफरेंस है। तो, तो हमने 6000 मार्क कर दिया। लेकिन अगर मैं आपको बता रहा हूं ऑप्शन में 5000 और 6000 दोनों का ऑप्शन होगा तो आप 6000 मार्क करके आइएगा, क्योंकि 6000 villages are being served by commercial bank, ठीक है। Option C is the correct answer for the given question. हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, क्वेश्चन है हमारा 100% privatization has taken place in, 100% privatization इसमें किस जगह पे हो चुका है, ठीक है। पहला ऑप्शन वीएसएनएल, आपने नाम सुना होगा ना, विदेश संचार निगम लिमिटेड। जैसे बीएसएनएल है भारत संचार निगम लिमिटेड, वैसे विदेश संचार, भारत संचार निगम लिमिटेड इंडिया के अंदर कॉलिंग करने के लिए हमारी सरकारी कंपनी है, ठीक है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है। और वीएसएनएल क्या है? वीएसएनएल विदेश संचार निगम लिमिटेड, मतलब इंडिया के बाहर जब आप इंटरनेशनल कॉल करते हैं उसके लिए वीएसएनएल है, ठीक है। Option B is Hindustan Zinc, option C is IBP company, that is Indo Burma Petroleum Company Limited, और लास्ट ऑप्शन है option D Centaur Hotel, the Hotel Corporation of India. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D Centaur Hotel, the Hotel Corporation of India, जहां पे 100% प्राइवेटाइजेशन हो चुका है। Option D is the correct answer for the given question. हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन है हमारा the disinvestment programme was started in. ये जो डिसइन्वेस्टमेंट है, देखिए एक वर्ड होता है इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट में क्या होता है कि आपके पास से पैसा जा रहा है, ठीक है, और बदले में आपको क्या मिल रहा है, जहां पे भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जो इन्वेस्टमेंट्स हैं आपके, ठीक है। डिसइन्वेस्टमेंट में क्या हो जाता है, डिसइन्वेस्टमेंट में पैसा आता है और इन्वेस्टमेंट जाता है, जो भी आपने इन्वेस्टमेंट किया उसे बेचना पड़ जाता है और उसके बदले में आपके पास पैसे आने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो सरकार ने पहली बार डिसइन्वेस्टमेंट प्रोग्राम कब शुरू किया था? पहला ऑप्शन 1919-91, दूसरा ऑप्शन 1991-1992, तीसरा ऑप्शन 1995-1996 और चौथा ऑप्शन 1997-1998। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है the disinvestment programme was started in the year 1991 and 1992। Option B is the correct answer for the given question. जब न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आई थी ना, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, तभी डिसइन्वेस्टमेंट हुआ था, ठीक है। और उस टाइम हमारे जो प्रधानमंत्री थे वो पीवी नरसिम्हा राव थे और उस टाइम हमारे फाइनेंस मिनिस्टर डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, ठीक है।
हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में TRIPS, T R I P S stands for, TRIPS का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है। पहला option trade related intellectual property rights, दूसरा option transaction related intellectual property rights, तीसरा option trade related intelligence property rights और चौथा option trade related international property rights. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है TRIPS stands for option A, trade related intellectual property rights. Option A is the correct answer for the given question. हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन है हमारा 100% FDI is permitted in, 100% FDI, FDI मालूम है आपको, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ठीक है। 100% FDI is permitted in, पहला ऑप्शन ऑयल रिफाइनरीज, दूसरा ऑप्शन बैंकिंग, तीसरा ऑप्शन इंश्योरेंस और चौथा ऑप्शन डिफेंस। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A oil refineries. 100% FDI is permitted in oil refineries. Option A is the correct answer for the given question. हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन है हमारा duty free export credit scheme, पूरा नाम क्या है? Duty free export credit scheme has been revamped and recast into, तो इसको, इसको चेंज करके इसका एक नया नाम दिया गया है, वो कौन सा नाम है, ठीक है, आपको बताना है। पहला ऑप्शन है मेड इन इंडिया मॉडल, दूसरा ऑप्शन है सर्व्ड फ्रॉम इंडिया स्कीम, तीसरा ऑप्शन है इंडिया शाइनिंग स्कीम और चौथा ऑप्शन है ईपीसीजी स्कीम। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है duty free export credit scheme has been revamped and recast into served from India scheme. Option B is the correct answer for the given question. हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन है हमारा export promotion capital goods scheme abolished in, जो एक्सपोर्ट प्रमोशन कैपिटल गुड्स की जो स्कीम है वो कब अबॉलिश हुई, किस साल अबॉलिश हुई? देखिएगा कैसे सवाल पूछे जाते हैं, ध्यान दीजिएगा इस पर। पहला ऑप्शन 1991, दूसरा ऑप्शन 2002, तीसरा ऑप्शन 2005 और चौथा option false, it is still continuing. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है export promotion capital goods scheme अभी तक अबॉलिश नहीं हुई है। It's a false statement, it's a false, it is still continuing. Option D is the correct answer for the given question. देखा कैसे कैसे सवाल पूछते हैं, ऑप्शन डी सही जवाब है इस क्वेश्चन का। हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन है हमारा financial sector reforms mainly relate to, जो फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स हैं वो किससे रिलेटेड हैं, मेनली किससे रिलेटेड है? पहला ऑप्शन बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म्स, दूसरा ऑप्शन कैपिटल रिफॉर्म्स, तीसरा ऑप्शन इंश्योरेंस सेक्टर रिफॉर्म्स और चौथा option all of the above.
इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D, all of the above. Financial sector reforms mainly banking sector reforms हैं, कैपिटल रिफॉर्म्स है और इंश्योरेंस सेक्टर रिफॉर्म्स। भैया ये सारे के सारे फाइनेंस में ही तो डील करते हैं, मतलब पैसा में तो डील करते हैं, ठीक है। तो all of the above is the correct answer, option D सही जवाब। अगला सवाल ये रहा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर। आई क्वेश्चन नंबर 16 है हमारा, FDI has been allotted in defence up to. Defence में एफडीआई कितना अलॉट किया गया है, ठीक है। पहला ऑप्शन 74%, दूसरा ऑप्शन 49%, तीसरा ऑप्शन 26%, चौथा ऑप्शन 100%। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 74%। और ये प्रीवियसली पहले 49% था, लेकिन एज ऑन 2020, 2020 में इसको बढ़ा करके 74% कर दिया गया। गवर्नमेंट से परमिशन लेकर के आप 74% तक एफडीआई डिफेंस में ला सकते हैं। तो अप टू का सवाल पूछा गया है, ऑप्शन ए एकदम सही जवाब है। अच्छा, आंसर को लेकर के आप बिल्कुल कंफ्यूज मत रहिएगा, वीडियोस थोड़ी देर से आती हैं, मतलब दिन में सिर्फ एक ही या दो ही आ पाती हैं। रीजन इसके पीछे ये होता है कि हम सारे क्वेश्चंस को एक एक करके वेरीफाई करते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आप इसके लिए बिल्कुल डाउट मत कीजिएगा, इसीलिए एक्सप्लेनेशन भी देते हैं। तो जैसे मैंने अभी आपको बताया कि पहले डिफेंस में एफडीआई 49% अलाउड था, लेकिन 2020 में इसे बढ़ा करके अप टू 74% कर दिया गया है। आपको गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी, उसके बाद गवर्नमेंट अगर अलाउ करेगा तो आप 74% एफडीआई ला सकते हैं, मतलब foreign direct investment in defence sector. Option A is the correct answer. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन है हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव प्राइसेस मींस। जो एडमिनिस्ट्रेटिव प्राइसेस है उसका मतलब क्या होता है? पहला option prices fixed by private sector under the guidance of government, दूसरा prices fixed by consumer forums, तीसरा prices fixed by the government in private sector, और चौथा price level fixed by the government. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है administrative prices means option D, price level fixed by the government. Administrative prices का मतलब क्या होता है? जो प्राइस लेवल गवर्नमेंट फिक्स करती है। Option D is the correct answer. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन है हमारा प्राइस सपोर्ट पॉलिसी मींस। जो प्राइस सपोर्ट पॉलिसी है इसका मतलब क्या होता है? पहला option prices at which government would be buying agricultural products from farmers, दूसरा option prices at which farmers will be selling goods to the private sector, तीसरा option subsidy received by farmers from government, और चौथा option none of the above. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है price support policy means prices at which government would be buying agricultural products from farmers. जो हरित क्रांति आई थी, ग्रीन रेवोल्यूशन आया था, जिसमें high yielding variety of seeds आए थे हमारे देश में, तो उसका पूरा पूरा फायदा पंजाब को मिला।
ठीक है, हरियाणा को मिला और वेस्टर्न उत्तर प्रदेश को मिला। और जो भी अनाज यहाँ पे होता है सिर्फ इन्हीं लोकेशंस में ज्यादातर अनाज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बाय कर लेती है एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे, एमएसपी जिसे कहते हैं, ठीक है। तो this is price support policy means prices at which government would be buying agricultural products from farmers. Option A is the correct answer. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन है हमारा स्टैगफ्लेशन के बारे में पूछा जा रहा है आपसे। एक्चुअली स्टैगफ्लेशन का मतलब पूछ रहे हैं या डेफिनेशन पूछ रहे हैं, वो आपको बताना है। पहला ऑप्शन है means prices are falling and purchasing power is increasing. दूसरा is in the form of low rate of growth combined with the general price level increases. तीसरा means high rate of growth combined with the rise in the general price level. और चौथा means that due to increase in the cost of products, prices of final products are increasing. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B, stagflation is the form of a low rate of growth combined with the general price level increase. तो मतलब आप समझ रहे हैं प्राइस लेवल इंक्रीज आ गया, मतलब प्राइस लेवल बढ़ गए, लेकिन ग्रोथ रेट बहुत धीरे धीरे हो रही है। इन दोनों का combination is called stagflation. Option B is the correct answer for the given question. हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, और क्वेश्चन है हमारा एनपीई स्टैंड्स फॉर। सवाल ये पूछा जा रहा है कि जो एक्रोनिम है एनपीई, उसका फुल फॉर्म बताइए। पहला ऑप्शन है नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन, दूसरा ऑप्शन है न्यूक्लियर पॉलिसी ऑन इलेक्ट्रॉनिक्स, तीसरा ऑप्शन है नेशनल पॉलिसी ऑन इलेक्ट्रॉनिक्स और चौथा ऑप्शन है नेशनल पॉलिसी ऑन इलेक्शंस। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A, national policy on education. दोस्तों इसी के साथ हमारा पार्ट 2 इकोनॉमिक्स कंप्लीट हुआ। आप कमेंट करके बताइए कि आपके 20 में से टोटल कितने सवालों के जवाब सही हुए। आप में से बहुत सारे बच्चे कमेंट करके बता रहे हैं, मुझे बहुत खुशी मिल रही है। Very good, very good, very good, very good. आप बिल्कुल सेलेक्ट होंगे, बस बने रहिए और अपनी तैयारी स्ट्रॉन्ग करते रहिए। Thank you on this note, thank you so much, have a good day and all the best for your examinations.